आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पा लो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
आसक्त व्यवहार। हम बातें आत्मनियंत्रण से शुरू करते हैं क्योंकि हमें उसकी जरूरत है। गलतियों पांच बाईस पर जाइए। प्रभु वचन के लिए सवेरे आपको धन्यवाद। हमें प्रतीति है कि लोगों के जीवन में इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। आत्मनियंत्रण स्पष्ट है कि यदि आत्मनियंत्रण है तो उस नियंत्रण को प्रयुक्त मुझे ही करना पड़ेगा, है ना? ये नहीं हो सकता कि मैं किसी बाहरी प्रभाव के मेरे लिए करने की प्रतीक्षा करूं। अपने पर नियंत्रण मुझे करना है पवित्र आत्मा की सामर्थ्य के माध्यम से। पद बाईस पर पवित्र आत्मा का फल क्या प्रमाण है कि हमारे भीतर पवित्र आत्मा का वास है? प्रमाण होने चाहिए। यदि हम मसीह हैं तो हमें अभिषिक्त करने के प्रमाण होने चाहिए। हमारा व्यवहार उससे भिन्न होना चाहिए जिसके जीवन में परमेश्वर की सामर्थ्य नहीं है। आमीन। सो मेरे प्रिय मसीह में दोस्तों, हमें अपने व्यवहार का ध्यान रखना चाहिए। हम्म। <laughs> क्योंकि हमारा व्यवहार बहुत ही महत्वपूर्ण है और दबाव में हम कैसे बरतते हैं ये हमारे चरित्र बल के बारे में बतलाता है। ये हमारी आत्मिक सिद्धि के बारे में बहुत कुछ बतलाता है। किसी का भी बर्ताव अच्छा हो सकता है यदि उनकी चल जाए। <laughs> आत्मनियंत्रण के लिए मैं बहुत कृतज्ञ हूं क्योंकि प्रभु ही जानता है हमारा क्या हाल होता है यदि हमारे पास ये थोड़ा बहुत भी ना होता। आमीन। पर आत्मा का फल काम जो हमारे भीतर उसकी उपस्थिति से फलीभूत होता है वो है प्रेम, आनंद, खुशी, शांति और धीरज, जो कि नरम मिजाज और सहनशीलता है। सहनशीलता का अर्थ है बहुत दिनों तक बिना बदले सहने की <laughs> क्षमता रखना।
कृपा, भलाई और विश्वास, नम्रता, दब्बूपन और विनय और आत्म संयम है। अब जान पड़ता है कि आत्मा का फल वास्तव में प्रेम का फल है। आत्मा का फल प्रेम है। और यदि आप पहले कुरिन्थियों में प्रेम का वर्णन पढ़े तो आप देखेंगे कि ये और चीजें वही हैं जो प्रेम है। मुझे कुछ साल पहले एक दिलचस्प चीज दिखाई दी, और यदि आप थोड़ी देर के लिए अपनी कल्पना का इस्तेमाल करें, यदि प्रेम क्रम शुरू कर दे और उसमें से आते हैं आनंद, शांति, धीरज, भलाई, कृपा, दीनता, नम्रता और आत्मनियंत्रण ही इनको जगह पर रखे हुए हैं। मेरे ख्याल से जिस क्रम से तालिका में उनके स्थान है वो दिलचस्प है। प्रेम शुरू कर देता है। यदि आपसे प्रेम न रखो तो मैं कृपा न दिखाऊंगी। प्रभु के लिए मेरा प्रेम, लोगों के लिए मेरा प्रेम ही मुझे उनके प्रति भला बनाएगा। आत्मा का प्रत्येक फल प्रेम से संबंधित है। बाइबल कहती कि प्रभु का प्रेम नियंत्रित करता है, अर्थात काबू में करने को मदद करता है, मगर हम आत्मा के फल में काम नहीं करने वाले हैं आत्म संयम के बिना। क्योंकि उस दिन क्या होता है जब मुझे उठते ही अच्छा व्यवहार अच्छा नहीं लगता, या क्या होता है उस दिन जब एक बार और दीन बनना मैं नहीं चाहती, मैं सिर्फ सही होना चाहती हूं, बस बात इतनी सी है। <laughs> मैं उन दिनों में क्या करूंगी जब बिस्तर उठते ही लगता है कि रात भर जागती रही और नाखून खाती रही हूं। क्या आपको इससे घृणा नहीं कि जब आप सोने जाते हैं तो सब कुछ बढ़िया, और जब उठते हैं तो नहीं जानते कि आखिर गड़बड़ी क्या है? बात समझ में नहीं आती। <laughs> आमीन। अच्छा, तो उन दिनों में क्या होता है? हमें संयम से काम लेना पड़ेगा। हम्म। क्या बदलाव होगा? कितने अद्भुत परिवर्तन हमारे जीवन में आ सकते हैं यदि हम आत्मनियंत्रण से अधिक काम किया करें। आप यूं पेश आई कि आपको पसंद है, नहीं तो जानते हैं मुझे प्रचार करने में दुगना समय लगेगा। हमारे जीवन में क्या बदलाव आएगा? हमारी आर्थिक स्थिति कैसे बदलेगी यदि हम आत्मनियंत्रण में काम करें? हमारे शरीर कैसे दिखेंगे यदि हम आत्मनियंत्रण में काम करें?
हम कितने अधिक स्वस्थ होंगे, हमारी अनुभूति और कितनी अच्छी होगी यदि हम आत्म संयम से काम लें। <laughs> और आत्मनियंत्रण हम में है, आत्मा के सारे फल हम में हैं, मगर आप कह सकते हैं कि वे मांसपेशियों की तरह हैं। यदि आप उनसे व्यायाम ना करवाएँ तो वे तो वहीं रहेंगे, मगर उनमें कोई विशेष शक्ति नहीं होगी। दान दिए जाते हैं, फल विकसित होता है। कुछ लोगों का दान उन्हें थोड़ी दूर बढ़ाता है, किंतु वे प्रभु का सामंजस्य में डाल देते क्योंकि वे पर्याप्त फल उत्पन्न नहीं करते जिससे दान को सम्मानीय सहारा मिले। मुझे दान है लोगों के सामने बोलने का, संचार का बहुत प्रभावशाली दान है मुझे, मगर व्यक्तिगत जीवन में यदि लोगों से मेरा बर्ताव बुरा हो, मेरे साथ निभाना कठिन हो, पति से मैं बहुत बहस करती रहूं, बर्ताव बुरा हो, सेवक सेविकाओं से बर्ताव रूखा हो, शॉपिंग में रूखी बातें करूं, तो जानते हैं क्या होगा? परमेश्वर के राज्य को चोट पहुंचेगी और इससे मसीहत के सुनाम पर धब्बा लगने लगेगा। इसीलिए अगुवाई करने वालों के न सिर्फ दान हो, फल भी होने चाहिए। उनके फल से आप उन्हें पहचानेंगे। अनुशासन आत्मनियंत्रण का एक और नाम है। बाइबल साफ कहती है इब्रानियों बारह ग्यारह में, वर्तमान का कोई भी अनुशासन आनंद की बात नहीं। <laughs> आत्मनियंत्रण से अच्छा लगने की बात की आशा न करो क्योंकि नहीं लगेगी। हमें अच्छा लगने की लत है और उससे हमें पिंड छुड़ाना है। हम सोचते हैं कि करने से पहले हर चीज अच्छी लगनी चाहिए। <laughs> मैं जानता हूं मुझे क्रोध है, मगर कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। <laughs> बाइबल कहां कहती कि यदि तुम्हें अच्छा ना लगे तो दिन भर क्रोधित रहने का यह एक बहाना है। हे प्रभु, आज मुझे तो आनंद मिलेगा, आपको मिले या ना मिले। अब इसे सुनिए, अनुशासन या आत्मनियंत्रण का अर्थ है उसे करना जिसे जानते हैं कि करना चाहिए, जब करने का आपका मन ना हो। बात इतनी सी है, और वास्तव में आत्मनियंत्रण और अनुशासन हमारे मित्र हैं। ये परमेश्वर का दिया यंत्र है, ये मालिक नहीं है, हमें इसे करने की जरूरत नहीं। किंतु हम आत्मनियंत्रण का प्रयोग कर सकते हैं योग्य बने रहने के लिए। अपने आप पर नियंत्रण करना है। कहिए, मुझे अपने आप पर नियंत्रण करना है। हम औरों पर नियंत्रण करने में बहुत व्यस्त रहते हैं।
<laughs> काश कि हम अपने पर अधिक एकाग्र हो सकते। हम सदा औरों के काम से काम रखते हैं और अपनी परवाह नहीं करते। दूसरों को नापते रहते हैं और अपने बर्ताव से बिल्कुल अनजान रहते हैं। बाइबल कहती है कि जिन चीजों के लिए हम दूसरों को नापते रहते हैं वही चीजें हम स्वयं करते हैं। कोई किसी और को क्यों कर नापेगा यदि वही चीजें वे स्वयं करते हैं, क्योंकि हम नहीं देखते कि हम क्या करते हैं। हम हमारे कार्य के लिए बहाने बनाते हैं। मैं कहना चाहूंगी कि हम अपनी ओर गुलाबी चश्मों से देखते हैं, मगर औरों की तरफ हम आतिशी शीशे से देखते हैं। अनुशासन का अर्थ है उसे करना जिसे आप जानते हैं कि करना है, आपका जी न चाहे तब भी। अनुशासन वह गुण है जो हमें चाहिए, वो हमसे हमारा कर्तव्य करवाता है ताकि हम वे चीजें पा सके जिन्हें हम चाहते हैं। <laughs> दोबारा चाहिए एक बार और। अनुशासन वो गुण है जो हमें चाहिए, वो हमसे हमारा कर्तव्य करवाता है ताकि हम वे चीजें पा सके जिन्हें हम चाहते हैं। <laughs> क्या आप सोचते हैं कि आज मैं विशेष अधिकार से यहाँ खड़ी होकर टेलीविजन पर दुनिया भर के लोगों को परमेश्वर का वचन सुना रही हूं, अनुशासन की पृष्ठभूमि के बिना? क्या आप सोचते हैं कि मैं सदा उठकर जो चाहूं करती हूं? नहीं, मेरे जीवन में कई बार ऐसा हुआ जब सब लोग बाहर आनंद लेते और मैं घर पर अध्ययन करती थी, मगर यह बहुमूल्य था। भाग्य को संपूर्ण करना मूल्यवान है। आमीन। यदि मुझे वजन कम करना है तो मुझे अनुशासन में आना है कि हर दिन मीठा ना खाऊं या चार पांच छह सोडा पॉप्स ना पीऊं। यदि मुझे वजन कम करना है तो मुझे अनुशासन में आना है कि पेट भरते ही प्लेट को आगे सरका दूं, ना कि बाद में भी आधा प्लेट और खा लूं, ताकि परेशानी में मुझे क्रोध आने लगता है। एक बात बताऊं आपको, हम जब उस मोड़ पर आते हैं जहां जान पड़ता है कि हमारा सीमांत आ गया, किसी भी बात में, चाहे खर्च की बात हो या खाना या बोलना या कुछ भी, जब हमें भीतर मालूम पड़ता है कि हम सीमा पर हैं और हम वो निर्णय लेते हैं, और कभी-कभी इसके लिए हमें ज़्यादा समय नहीं मिलता। शरीर आपको बढ़ा रहा है कुछ करने के लिए और भीतर पवित्र आत्मा कुछ और करने को कह रहा है, और निर्णय की जिम्मेदारी आप पर है कि आप किसकी मानेंगे। <laughs> हम अपने को मूर्ख बनाते जब कहते इससे अच्छा नहीं जानता था, नहीं जानता था। हाँ, कभी-कभी हमें ज्ञान नहीं होता, मगर अक्सर हम जानते हैं, हम जानते हैं। हमें अचानक विशिष्ट सुनवाई मिलती है। <laughs> आमीन। सो हम जब जाने की उस सीमा तक पहुँचते हैं कि हम पूर्ण हैं, खर्च काफी कर दिया, काफी कह भी दिया, काम भी आज बहुत किया, अब विश्राम चाहिए, चाहे स्थिति जो भी हो। काफी देर तक टेलीविजन देखते रहे, अब उठकर हमें कुछ और करना चाहिए जिससे कुछ फल उत्पन्न हो। <laughs> जब हम वहां पहुंचते, मेरी बात सुनिए, जब हम वहां पहुंचते हैं और वो निर्णय लेते हैं, वो छोटा सा मल्लयुद्ध हमारे शरीर के साथ, क्योंकि बाइबल कहती है कि शरीर और आत्मा सदा एक दूसरे के विरोधी हैं। एक छोटा सा युद्ध वहां सदा चलता रहता है। <clears throat> मैं अपनी देखभाल करूं, प्रभु में भरोसा करूं, उन्हें जाकर भेज दूं, परमेश्वर को दोष मुक्ति देने दूं। कम ऑन। इस समय तो मुझे प्रभु से यही दिखाई देता है, जब हम उससे आगे निकलते हैं और आगे बढ़कर शरीर में चलते हैं तो हम क्रोध के शिकार होते हैं। हमसे निभाना सबके लिए कठिन हो जाता है, क्योंकि आप दबाव का अनुभव करते हैं, क्योंकि हमने प्रभु की मानी नहीं और हम दुनिया भर के बहाने बनाने लगते हैं। जबकि सच्चाई यह है कि हमें शुरू में ही प्रभु का कहना मानना चाहिए था। यदि मुझे ऋणमुक्त होना है तो अपने को अनुशासित करना पड़ेगा कि उन चीजों को ना खरीदूं जिनकी ना जरूरत है ना खरीदने की क्षमता। मुझे आपने कहते सुना उस स्त्री के बारे में जिसकी शॉपिंग की लत थी और उसके पति ऋणमुक्त होने की कोशिश में थे। उन्होंने कहा कि तुम मुझे वचन दो कि बाहर जाकर कुछ खरीदोगी नहीं। उसे दुकान जाना था किसी काम के लिए, तो पति ने कहा, याद है ना तुमने मुझे वचन दिया था कि कपड़े नहीं खरीदोगी। पर वो वहां गई और एक सुंदर पोशाक देखी और अपने को रोक नहीं सकी, उसने उसे खरीद लिया और घर ले गई। और जब पति ने बैग देखा तो वे क्षुब्ध हो उठे। उसने कहा, देखिए मैं विवश थी, शैतान की परीक्षा सामने आ गई, मैं ना नहीं कह सकी। उन्होंने कहा, तुमने कहा होता मेरे पीछे हो जा शैतान। उसने कहा, मैंने कहा, मगर उसने कहा ये सामने की अपेक्षा पीछे से ज्यादा अच्छा लगता है।
<laughs> यदि मुझे वो स्वतंत्रता चाहिए हो जो यीशु ने अपने वचन में कहा था। आप में से कितने स्वतंत्र होना चाहते हैं? जानते हैं आप स्वतंत्र नहीं होंगे सिर्फ इसलिए कि होना चाहते हैं, और आप स्वतंत्र नहीं होंगे सिर्फ इसलिए कि मैं आपसे कहती हूँ कि आप स्वतंत्र हो सकते हैं। कोई आप पर हाथ रखे और आपके लिए प्रार्थना करे तब भी आप स्वतंत्र नहीं होंगे। ये तो इसकी आंशिक क्रिया है, मगर आप जानते हैं आपके और सच्ची स्वतंत्रता के बीच जो दीवार खड़ी है वो है अपने को अनुशासित करना अध्ययन के लिए। अगर आपके मिजाज बुरे हों तो आप समृद्धि पर अनुक्रम ना सुने। आपको अपने धन या पॉकेट बुक की चिंता करने की जरूरत नहीं। जरूरत है जो भी मिले हर चीज पढ़ने की मनोदशा पर, क्रोध पर, प्रेम पर, दया और भलाई पर और उन्हें बनाए रखने की, जब तक आपकी मनोदशा सीधी ना हो जाए। <laughs> पहले खोजो परमेश्वर के राज्य को और उसकी धार्मिकता को, विस्तृत बाइबल कहती है उसके चाल चलन को, और ये सारी चीजें जोड़ दी जाएँगी। अद्भुत बात। अपने लिए मैंने पता लगा कि मुझे बड़ी सेवकाई खोजने की जरूरत नहीं है। मुझे केवल परमेश्वर को खोजना है और उसकी चाल ढाल को खोजना है। सब लोग कहिए मेरा बर्ताव महत्वपूर्ण है। कहिए लोगों से मेरा बर्ताव प्रभु के लिए महत्वपूर्ण है। जब मैं गलत हूँ तो गलत हूँ, मुझे इसके लिए बहाने नहीं बनाने चाहिए, मुझे मान लेना चाहिए। क्यों जानते? क्योंकि सत्य हमें स्वतंत्र करता है। यदि मैं वो स्वतंत्रता चाहूँ जिसका यीशु ने वादा किया था, तो अध्ययन का अनुशासन होना चाहिए कि मैं दूसरे विश्वासियों से और परमेश्वर से सहभागिता करने के लिए पर्याप्त ज्ञान पाने में मेरी मदद करने वाली पुस्तकें पढ़ूँगी। जो मैं जानती हूँ उसके लिए परमेश्वर का धन्यवाद। कुछ साल पहले तक तो मेरी समझ में ही नहीं आया था कि मैंने अपने पर कितना बड़ा एहसान किया है, अनुशासित होकर इतने साल पढ़ाई करके, क्योंकि अब मुझे थोड़ा बहुत ज्ञान है जो शैतान कभी छीन नहीं सकता। आमीन।
यूएस भर में हमारी Joyce Meyer Ministries की अद्भुत संगोष्ठियाँ हो रही हैं और विदेशों में भी। और मैं आपको इन संगोष्ठियों में आने के लिए विशिष्ट रूप से आमंत्रित करना चाहती हूँ। प्रत्येक संगोष्ठी में मैं चार शिक्षण करती हूँ। हमारी अद्भुत स्तुति, आराधना और महिमाएँ हर शिक्षिका के पहले। हमारी सामग्रियाँ मौजूद हैं, जैसे कि उत्पत्ति, तालिकाएँ, पुस्तकें, टेपें और ऐसी चीज़ें। हम आपको सेवकाई की बहुत सी भिन्न वीडियो दिखाएँगे और आपकी दिलचस्पी की और चीज़ें भी। आप उस अभिशिष्ट संगठन में बैठे होंगे, साथ में हजारों परमेश्वर के लोग होंगे हर संप्रदाय से। और मुझे प्रतीति है कि परमेश्वर स्वयं आकर बीच में बैठेगा, क्योंकि बाइबल कहती जब दो या तीन मेरे नाम में मिलते हैं तो मैं उनके बीच में होता हूँ। ये परमेश्वर के लिए विशेष प्रसन्नता की बात है, क्योंकि हम भिन्न भिन्न संप्रदायों से हैं, फिर भी हम साथ मिलते हैं साधारण संकल्प के लिए कि हम प्रभु की स्तुति और उपासना करें और वचन सीखें। हमें अपने जीवन में विशिष्ट समय अलग रख देना होगा ऐसी संगोष्ठियों में भाग लेने के लिए। कम से कम साल में एक बार और शायद कई बार, निर्भर इस पर है कि आपकी ज़रूरत कितनी है। काम से समय निकालिए। यदि बच्चे बहुत छोटे हैं तो बेबी सिटर की मदद लीजिए, यदि वे बड़े हों और वचन को समझ सके तो उन्हें साथ लाइए। जो करना हो कीजिए, मगर हर तदबीर से हमारी संगोष्ठी में भाग लीजिए। मैं हजारों लोगों से साक्ष्य दिलवा सकती हूँ कि इस कार्यक्रम ने उनके जीवन बदल दिए हैं। उसमें कुछ विशेष बात है जब आप थोड़ा सा समय निकालें और अपने व्यस्त जीवन से दूर आ जाएँ केवल कुछ ही दिनों के लिए और कुछ करते रहें दिन ब दिन ब दिन। जब आप इन चार सत्रों में भाग लेंगे तो आपके जीवन में मुस्कुराहट खिल उठेगी। आपको विशिष्ट रूप से आमंत्रित करें क्योंकि आप विशिष्ट व्यक्ति हैं। आप आएँगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।